हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम divisibility क्या होता है, उसकी डेफिनेशन क्या है एंड उसके प्रॉपर्टीज़ क्या-क्या होते हैं, इसके बारे में लर्न करेंगे। अब बहुत सिंपल है, बस डेफिनेशन हमेशा यदि एग्जाम में आती है तो एकदम प्रॉपर स्पेसिफिक डेफिनेशन होनी चाहिए। एंड प्रॉपर्टीज़ को भी आप यदि आप समझ लोगे तो वो लिखना कोई बड़ी बात नहीं है, यदि प्रॉपर्टीज़ आपको समझ में आती है तो। तो पहले डेफिनेशन देखते हैं। एन इंटीजर, पहले इंटीजर्स क्या-क्या होते हैं देखो। इंटीजर्स यानी zero plus minus one plus minus two plus minus three and so on, ये सारे number one by two one by three ये इंटीजर्स में नहीं आते, ठीक है। तो ये इंटीजर्स रहते हैं। तो integer b is said to be divisible by a non zero integer. देखो हमें, हम जब डिवाइड करते हैं तो नॉन जीरो इंटीजर से करते हैं, ये स्टेटमेंट इंपॉर्टेंट है, नॉन जीरो इंटीजर। कोई भी इंटीजर बी ये डिविजिबल होगा नॉन जीरो इंटीजर ए से, एंड इसको हम ऐसे लिखते हैं a, uh, is, uh, b is divisible by a. तो ये कब होगा, यदि हमारे पास ऐसा इंटीजर है सी कि हम बी को ए इंटू सी लिख सकते हैं। थोड़ा डेफिनेशन अजीब लगेगा, थोड़ा सुनो इसको। एग्जाम्पल लेते हैं। बी की वैल्यू ली मैंने ट्वेल्व एंड ए की वैल्यू ले ली फोर। अब मैं बोलता हूं b is divisible by four, non zero है, इसका मतलब ट्वेल्व is divisible by four. इसका ही मतलब है अकॉर्डिंग टू डेफिनेशन हमारे पास ऐसा सी है कि मैं ट्वेल्व को लिख सकता हूँ फोर इंटू थ्री, तो ये हो गया हमारा सी की वैल्यू थ्री। तो this is meaning of definition. तो इसको समझना बिल्कुल, अ, ज़रूरी है, तो थोड़ा ढंग से डेफिनेशन को समझो एंड लिखने की कोशिश करो। कुछ प्रॉपर्टीज़ हम इसके देखेंगे। अ, प्रॉपर्टीज़ भी बहुत सिंपल है, आपको हंसी भी आ सकती है क्या ये तो ऑब्वियस है, नेचुरल है, लेकिन समझना जरूरी है प्रॉपर्टीज़ को। पहली प्रॉपर्टी है, कोई भी इंटीजर जीरो को डिवाइड करता है, वन हर इंटीजर को डिवाइड करता है एंड हर इंटीजर खुद को डिवाइड करता है। ये पहली प्रॉपर्टी बहुत सिंपल प्रॉपर्टी है, तो इसमें हम कुछ टाइम बर्बाद नहीं करेंगे, ये सबको पता है, बस ये प्रॉपर्टी में आता है। सेकेंड प्रॉपर्टी आती है, ये यदि वन को डिवाइड करता है, इंटीजर है, या हम सिर्फ इंटीजर्स की बात कर रहे हैं, तो मैं ए बी सी जो कुछ भी लूँगा वो सारे इंटीजर्स रहेंगे। ये तभी पॉसिबल है जब ए प्लस माइनस वन होगा। सिंपल है ये भी, वन को यदि कोई डिवाइड करता है तो जो कोई भी डिवाइड करता है इंटीजर वो वन होगा या माइनस वन होगा, इसके अलावा पॉसिबल ही नहीं है। तो ऑब्वियस बात है, बस याद रहना चाहिए। तीसरी प्रॉपर्टी जो है, If a divide b and b divide c then a divide c. Simple property है। एग्जाम्पल लेते देखो, ए की वैल्यू टू, बी की वैल्यू फोर, सी की वैल्यू एट। इसका मतलब क्या है, टू डिवाइड करता है फोर को, फोर डिवाइड करता है एट को, इसका ही मतलब है टू डिवाइड करता है एट को। तो ये प्रॉपर्टी है तीसरी, सिंपल है, पता है। Fourth, if a divides b, यदि कोई भी नंबर ए नाम का यदि बी को डिवाइड करता है then a divide b into x, यहाँ एक्स कोई और इंटीजर होगा, कुछ भी ले लो आप, फिर भी डिवाइड करेगा। जैसे यदि आप टू फोर को डिवाइड करता है तो इसका ही मतलब है टू डिवाइड्स फोर इंटू कुछ भी करो आप, फाइव करो, हंड्रेड करो, थाउजेंड करो, माइनस सिक्स करो, कुछ भी करो, इंटीजर्स की बात कर रहे हैं आप, तो ये होल्ड होगा। ये सिंपल है, इसमें भी कुछ नहीं है। फिफ्थ वन इंटरेस्टिंग है, if a divides b and a divide c, इसका ही मतलब है देन ये इन दोनों की सम को डिवाइड करेगा, यानी बी प्लस सी की, and a also divide b minus c. आप एग्जाम्पल लेके चेक करो इसको, एग्जाम्पल लेके चेक कर सकते हो इसको आप। इसका ना थोड़ा एक्सटेंशन भी दिया है कि यदि ऐसा होता है तो हम ऐसा भी बोल सकते हैं कि a divides b x plus c y for any x y, again integer ही है वो, ठीक है, कोई बड़ी बात नहीं। आप ये एग्जाम्पल देखो, कोई भी प्रॉपर्टी समझनी एग्जाम्पल लेके चेक करना है। टू लिया, फोर लिया, और कोई नंबर लिया, आपको जो नंबर लेने ले लो नंबर एंड चेक करो, ठीक है। This is property fifth. Property number six is if a divide b and b divide a, इसका ही मतलब है a is equal to plus minus b. Obvious है, कोई नंबर दो यदि एक दूसरे को डिवाइड करते हैं तो एक तो खुद होगा या उसका उल्टा होगा, माइनस होगा। यानी देखो टू डिवाइड करता है माइनस टू को, right, and minus two divide करता है टू को, ये दोनों पॉसिबल है। दूसरी एक पॉसिबिलिटी टू डिवाइड्स टू या minus two divides minus two, यही है, इसके अलावा कुछ पॉसिबल नहीं, क्योंकि नंबर यदि ए बी को डिवाइड करता है, बी ए को डिवाइड करता है, इसका मतलब उन दोनों में दोनों एक तो बराबर है या बस साइन का डिफरेंस है, इसके अलावा कुछ नहीं है, ठीक है। तो ये एक प्रॉपर्टी है आई थिंक। uh, और एक लास्ट प्रॉपर्टी बताता हूँ मैं, seventh property. If a divides b and c divides d, then a and c की मल्टीप्लिकेशन करो, वो डिवाइड करेगी बी एंड डी के मल्टीप्लिकेशन को। This is again very simple property, इसमें भी कुछ uh, ज़्यादा ऐसा नहीं है कि मुश्किल है। तो this is again simple. And last और एक बता देता हूँ, चलो और एक property, if a divides b And b is not equal to zero, b यदि, अ, जीरो नहीं है तो this implies mod of a is less than mod of b. ये बड़ा simple less than equal to भी हो सकता है। ये बड़ा सिंपल एंड ट्रिवियल स्टेटमेंट है। अ, हमेशा छोटा नंबर बड़े नंबर को डिवाइड करता है, अ, यदि आप positive integer देखोगे। लेकिन इन जनरल भी आपने देखा, यदि कोई भी नंबर ले लो आप, अ, टू ने फोर को डिवाइड किया तो आपको ये दिखेगा कि mod of two less than mod of four, या आप, अ, ऐसा बोल सकते हो टू माइनस फोर को भी डिवाइड करता है तो, अ, यहाँ जो माइनस फोर है ना, यहाँ छोटा है टू से, बट ये जो है ना मॉड यदि लिया आपने तो mod of minus four is four, वो हमेशा मॉड ऑफ टू से बड़ा रहेगा। तो this is again interesting property. आप बोल रहे होगे कि सर ने बोला कि ये प्रॉपर्टी और एक प्रॉपर्टी और एक प्रॉपर्टी, एक्चुअली ये प्रॉपर्टीज़ है अलग-अलग बुक में कुछ चार दिए, कुछ में पाँच दिए, मैंने सारे कलेक्ट करके आठ दे दिए आपको। So this is about divisibility and its properties. आपको यदि इनके प्रूफ्स में इंटरेस्ट है तो आप कमेंट सेक्शन में मुझे बता सकते हो, I can give you the, uh, proof. So thank you so much.